Hello friends, welcome to Royal Study tradition of success. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोशिका विभाजन के बारे में। जी हाँ, Cell Division के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज का जो वीडियो होगा ये Biology का क्लास सेकेंड आज आज की आपकी रहेगी। इसमें हम कोशिका विभाजन या Cell Division के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पूरा कंप्लीट डिस्कशन यहाँ पे हम करेंगे, इसके बारे में पूरी डिटेल में जो कि जानेंगे कोशिका विभाजन क्या होता है से लेकर जितने भी विभाजन, जितने भी तरह के जो विभाजन होते हैं, कौन कौन से विभाजन जो कि होते हैं, तीन तरह के विभाजन होते हैं, वो ही डिस्कस आज के इस वीडियो में हम करेंगे। तो यहाँ से आपका जो जितने भी I am P question थे वो भी यहाँ से पूरे कवर हो जाएंगे, क्योंकि डिटेल में हम कवर करने वाले हैं इस टॉपिक को। तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, कोई से भी एग्जाम की तैयारी करो, सभी एग्जाम के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि यहाँ से बहुत ही हम I am P जो क्वेश्चन है वो भी लेके साथ में चलेंगे और पूरा डिटेल में इसको जानेंगे कैसा क्या जो कि कोशिका विभाजन होता है। तो यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मैं जो भी नया वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पर आपको मिल जाएगा। एंड ये बिल्कुल निःशुल्क है, इसका कोई भी चार्ज आपका नहीं लगेगा। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलेंगे आपको स्टडी से रिलेटेड ढेर सारे वीडियो। तो चलिए देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। कोशिका विभाजन जी देख लेते हैं कोशिका विभाजन क्या होता है इसके बारे में। चलिए तो तो यहाँ पे देखिए कोशिका विभाजन जो कि आपको इमेज में भी दिखाई दे रहा है। ओके, तो यहाँ पे जो कोशिका विभाजन है को सर्वप्रथम अठारह सौ पचपन में विरचाव ने देखा था। जी हाँ, तो आपको पता चल ही गया होगा कि किसने जो कि सर्वप्रथम कोशिका विभाजन को देखा था। तो उन्नीस सौ पचपन जो कि सॉरी अठारह सौ पचपन में विरचाव ने जो कि कोशिका विभाजन को सर्वप्रथम देखा था। जिस जैविक जो प्रक्रिया द्वारा एक कोशिका विभाजन होकर दो या दो से अधिक कोशिकाएं उत्पन्न करती है उसे कोशिका विभाजन या Cell Division कहते हैं। तो आपको पता चल ही गया है Cell Division किसे कहते हैं। जिस जैविक प्रक्रिया यानी बायोलॉजिकल प्रोसेस, जिस जैविक प्रक्रिया द्वारा एक कोशिका विभाजित होकर दो या दो से अधिक कोशिकाएं उत्पन्न करती है, एक कोशिका विभाजित होती है और दो या दो से अधिक कोशिका उत्पन्न करती है, उसे ही क्या कहते हैं, कोशिका विभाजन कहते हैं। सरल भाषा में आप समझ लीजिए, एक कोशिका विभाजित होती है और दो या दो से अधिक कोशिकाओं जो कि उत्पन्न करती है उसे कोशिका विभाजन Cell Division कहते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे हम देख लेते हैं, इसको और सरल भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। तो कोशिका विभाजन वह क्रिया है जिसके द्वारा जनन कोशिका से पुत्री कोशिकाओं का निर्माण होता है। क्या होता है, एक जनन कोशिका से अनेक जो कि पुत्री कोशिकाओं की डॉटर सेल्स का जो कि निर्माण होता है, तो उसे कोशिका विभाजन Cell Division कहते हैं। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है, पेरेंट सेल से जो कि डिवीजन होता है उससे जो कि डॉटर सेल का निर्माण होता है उसे Cell Division कहते हैं।
तो यहाँ पे आपको पता चलेगा होगा कोशिका विभाजन क्या है इसके बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कोशिका विभाजन वस्तुतः कोशिका चक्र या सेल साइकिल जिसको बोला जाता है। तो कोशिका विभाजन जो होता है वस्तुतः कोशिका चक्र का एक चरण है। क्या है? कोशिका चक्र का एक चरण कोशिका विभाजन होता है। विभाजित होने वाली कोशिकाएं मातृ कोशिका एवं विभाजन के फलस्वरूप बनने वाली कोशिकाएं पुत्री कोशिका कहलाती है। तो जो विभाजित जो कोशिका होती है वो मातृ कोशिका होती है, और जो विभाजित होने के बाद में जो बनती है कोशिका वो होती है कोशिका पुत्री कोशिका जो कि बनती है उसके बाद में मातृ कोशिका विभाजित होने के बाद में। तो क्वेश्चन में डायरेक्टली आपसे पूछा जाता है कि मातृ को, कौन सी कोशिका विभाजित होती है कोशिका विभाजन में, तो मातृ कोशिका विभाजित होती है और क्या बनती है, पुत्री कोशिका बनती है। तो यहाँ पे आप इजीली याद रख सकते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट आगे, सभी कोशिकाओं में विभाजन की प्रक्रिया पाई जाती है, परंतु जंतुओं की परिपक्व लाल रक्त कणिकाएं, तंत्रिका कोशिकाओं, रेखित कोशिकाओं तथा नर एवं मादा युग्मकों में एक बार विभाजित होने के बाद दोबारा विभाजन नहीं होता है। तो ये जो कोशिकाएं हैं जैसे कि विभाजन की जो प्रक्रिया पाई जाती है सभी में पाई जाती है, परंतु जो जंतु कोशिकाओं के जैसे कि लाल रक्त कणिकाएं, तंत्रिका कोशिका और रेखित कोशिका और नर मादा युग्मकों में एक बार जब विभाजन हो जाता है उसके बाद में दोबारा से विभाजन नहीं होता है। यहाँ पे आपको यह याद रखना है, लाल रक्त कणिकाएं, तंत्रिका कोशिकाएं, रेखित जो कि कोशिकाएं और नर मादा युग्मकों, इन जो चार पांच जो कि आपको दे रखे हैं पॉइंट्स, इनको याद रखना है। इनमें दोबारा से विभाजन नहीं होता है एक बार विभाजन होने के बाद में। चलिए नेक्स्ट आगे, कोशिका विभाजन द्वारा ही जीवों के शरीर की वृद्धि एवं विकास होता है। तो जी तो डायरेक्टली देखिए क्वेश्चन यहाँ से ऐसा बनता है कि जीवों का जो शरीर रहता है, शरीर की वृद्धि और विकास किसके द्वारा होता है, तो वो कोशिका विभाजन के द्वारा होता है। याद रखिए कोशिका विभाजन के द्वारा ही जीवों की जो कि शरीर की वृद्धि एवं विकास होता है। इस क्रिया के फलस्वरूप भी घाव बढ़ते हैं। कहीं पे चोट अगर लग जाती है तो जो घाव जो होते हैं घाव जो होते हैं वो इन्हीं जो कि कोशिका विभाजन के द्वारा ही भरे जाते हैं, क्योंकि एक कोशिका जब विभाजित होती है तो उससे अनेक कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही घाव चोट लगेगी तो वहाँ पे कोशिका विभाजन होगा, उसके बाद में अनेक कोशिकाओं का निर्माण होगा जिसके फलस्वरूप घाव भर जाता है। तो यहाँ पे ये याद रखिए कि घाव किसके द्वारा भरे जाते हैं, तो कोशिका विभाजन के द्वारा घाव भरे जाते हैं। प्रजनन एवं क्रम विकास के लिए भी कोशिका विभाजन की क्रिया आवश्यक है। प्रजनन जब होता है, प्रजनन एवं क्रम विकास विका जब जो बॉडी है डेवलप जब होती है, विकास जब होता है उसका, तो उसके लिए कोशिका विभाजन की क्रिया आवश्यक होती है और प्रजनन में भी कोशिका विभाजन की क्रिया अति आवश्यक होती है। तो यहाँ पे दोनों पॉइंट आपको याद रखना है।
आगे हम देख लेते हैं, लैंगिक जो प्रजनन करने वाले प्रा, प्रत्येक प्राणी अपना जीवन कोशिका अवस्था से ही आरंभ करता है। तो ये जो लैंगिक प्रजनन करने वाला जो प्राणी होता है जीवन कोशिका अवस्था से ही प्रारंभ करता है अपना जीवन। कोशिका अंडा होती है, इसके निरंतर विभाजन से बहुत सी कोशिकाएं उत्पन्न होती है। जैसे पहले भी आपको बता चुके हैं कि जो कोशिकाओं का जो विभाजन होता है उससे के फलस्वरूप अनेक कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो इसके निरंतर विभाजन से बहुत सी कोशिकाएं उत्पन्न होती हैं। चलिए आगे देख लेते हैं। कोशिका विभाजन की क्रिया उस समय तक होती है जब तक प्राणी भली भांति विकसित नहीं हो जाता है, जब तक जो पूरी बॉडी डेवलप नहीं हो जाती है जहाँ तक कोशिका विभाजन की क्रिया चलती रहती है। ओके, तो यहाँ पे याद रखना है, जब तक पूरा जो कि उसका काम नहीं हो जाता है, जब तक पूरी बॉडी डेवलप नहीं हो जाती है, पूरी शरीर का विकास नहीं हो जाता है, जब तक कोशिका विभाजन की क्रिया जो कि चलती रहती है। तो कोशिका विभाजन की क्रिया उस समय तक होती रहती है जब तक प्राणी जो कि भली भांति विकसित नहीं हो जाता। कोशिका विभाजन की प्रक्रिया में कोशिका का जीनोम जीनोम अपरिवर्तित रहता है। क्या आप कोशिका विभाजन की प्रक्रिया में क्या अपरिवर्तित रहता है? तो जो जीनोम होता है वो अपरिवर्तित रहता है कोशिका विभाजन की प्रक्रिया में। इसके इसलिए विभाजन होने से पूर्व गुणसूत्रों जो होते हैं गुणसूत्र पर स्थित सूचना प्रतिकृत हो जानी चाहिए और तत्पश्चात इन जीनोमों को कोशिकाओं के बीच सफाई से बांटना चाहिए। तो ये जो होती है ये जीनोम अपरिवर्तित रहते हैं कोशिका विभाजन के लिए, इसलिए जो कि विभाजन होने से पूर्व गुणसूत्रों पर स्थित सूचनाएं प्रतिकृत हो जानी चाहिए और तत्पश्चात इन जीनोमों को कोशिकाओं के बीच सफाई से बांटना चाहिए। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। कोशिका विभाजन की प्रक्रिया कई प्रकार की होती है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं का विभाजन यूकैरियोटिक कोशिकाओं से भिन्न होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो प्रोकैरियोटिक कोशिका नेक्स्ट जो कि आप अगला हमारा वीडियो आया था कोशिका से संबंधित, कोशिका में हमने उस वीडियो में देखा था पूरा कोशिका से रिलेटेड पूरे क्वेश्चन डिस्कस किए थे डिटेल के साथ में, वो भी डिस्कस किए थे। और नेक्स्ट आपका उसके बाद में जो वीडियो आया था उसमें हमने पूरा जो क्वेश्चन है वो डिटेल में डिस्कस कर रहे थे, तो एम सी क्यू टाइप वो पार्ट था। तो दोनों वीडियो आप आई बटन पे देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। यदि आपने नहीं देखा है तो वो जल्दी से जाके आप देख लीजिए, उसके बाद में ही इस वीडियो को देखिए। तो यहाँ पे देखिए उसमें हम प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक की हमने डिस्कस किया था उसके ऊपर, तो आपको पता होगा क्या होता है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। तो कोशिका विभाजन की प्रक्रिया कई प्रकार की होती है। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं का विभाजन यूकैरियोटिक कोशिकाओं से भिन्न होता है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
कोशिका विभाजन तीन प्रकार का होता है। फर्स्ट होता है असूत्री विभाजन, सेकंड होता है आपका समसूत्री विभाजन और थर्ड लास्ट होता है आपका अर्धसूत्री विभाजन। कोशिका विभाजन तीन प्रकार का होता है, असूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम फर्स्ट में इसके बारे में डिटेल में देख लेते हैं। तो जो असूत्री विभाजन होता है, इस प्रकार के विभाजन में बिना तर्क तंतुओं के निर्माण के ही सीधे केंद्रक दो असमान भागों में बट जाता है, उसे ही असूत्री विभाजन कहते हैं। ऐसा प्रोकैरियोटिक जो कि प्रोकैरियोटिक जीव तथा कुछ शैवालों में होता है। तो जो असूत्री विभाजन होता है, ये विभाजन जो कि होता है बिना तर्क तंतुओं के निर्माण के सीधे ही केंद्रक के जो कि केंद्रक जो होता है उसमें दो असमान भागों में बट जाता है। तो केंद्रक जो होता है दो असमान भागों में बट जाता है असूत्री विभाजन में बिना तर्क तंतुओं के निर्माण के। तो बिना किसी तर्क जो तर्क तंतु होते हैं उनके निर्माण के बिना ही जो केंद्रक होता है वो दो असमान भागों में बराबर बट जाता है। तो असमान भागों में बढ़ता है, बराबर भागों में नहीं बढ़ता असूत्री विभाजन में, अमिटोसिस में। तो उसे ही क्या कहते हैं हम, असूत्री विभाजन कहते हैं। ऐसा जो होता है वो प्रोकैरियोटिक जीवों में होता है और शैवालों में जो कि असूत्री विभाजन होता है। तो आपसे आप पूछे जा सकता है डायरेक्टली क्वेश्चन कि असूत्री विभाजन किन जीवों में होता है, तो आपका आंसर आएगा प्रोकैरियोटिक तथा कुछ शैवालों में होता है असूत्री विभाजन। नेक्स्ट हम देख लेते हैं समसूत्री विभाजन के बारे में। तो इस प्रकार के कोशिका विभाजन के फलस्वरूप जो कि समसूत्री विभाजन कोशिका विभाजन के फलस्वरूप जनन कोशिका दो गुणसूत्र संख्या वाली संतति कोशिका का निर्माण करती है। तो जो जनन कोशिका होती है दो गुणसूत्र संख्या वाली संतति कोशिकाओं का निर्माण करती है कोशिका जो कि समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप। तो यहाँ पे याद रखना है कि एक जनन कोशिकाओं से दो संख्या वाली संतति कोशिकाओं का निर्माण किस विभाजन के फलस्वरूप होता है, तो वो होता है समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप। एक जनन कोशिका से दो संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है समसूत्री विभाजन में। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आगे हम समसूत्री विभाजन की दो अवस्थाएं होती है ये जान लेते हैं। तो फर्स्ट होती है केंद्रक विभाजन और सेकंड आपकी होती है कोशिका द्रव्य विभाजन। समसूत्री विभाजन की दो अवस्थाएं होती है, फर्स्ट है केंद्रक विभाजन, सेकंड है कोशिका द्रव्य विभाजन। केंद्रक द्रव्य के बारे में जान लेते हैं, केंद्रक जो कि विभाजन के बारे में। तो इस अवस्था में केंद्रक से दो संतति केंद्रों का निर्माण होता है, जो कि केंद्र से दो संतति केंद्रों का निर्माण होता है केंद्रक विभाजन से। एक केंद्रक जब विभाजित होता है तो दो संतति केंद्रों का निर्माण केंद्रकों का निर्माण होता है केंद्रक विभाजन में। कोशिका द्रव्य विभाजन में देख लेते हैं तो कोशिका विभाजन की इस अवस्था में कोशिका द्रव्य के विभाजन से एकमात्र कोशिका से दो संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है। एकमात्र कोशिकाओं से दो संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है कोशिका द्रव्य विभाजन में। जंतुओं में कोशिका द्रव्य का विभाजन प्लाज्मा झिल्ली के में खांच के द्वारा तथा पादपों में फ्रेंगमो जो कि फ्रेंग मोप्लास्ट के द्वारा होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोशिका जो द्रव्य होता है, द्रव्य विभाजन, इसमें एकमात्र कोशिका से दो संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है। और जंतुओं में कोशिका द्रव्य का विभाजन प्लाज्मा झिल्ली के खांच में खांच के द्वारा पादपों में फ्रेगमोप्लास्ट के द्वारा होता है। नेक्स्ट आपका अर्धसूत्री विभाजन के बारे में हम देख लेते हैं। तो इस प्रकार के विभाजन में संतति कोशिकाओं में गुणसूत्र की संख्या उसकी मातृ कोशिकाओं की तुलना में आधी होती है। तो जो कि जो अर्धसूत्री विभाजन होता है इसमें संतति कोशिकाओं में गुणसूत्र की जो संख्या होती है मातृ कोशिकाओं की तुलना में आधी होती है। तो यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है अर्धसूत्री विभाजन के बारे में, क्योंकि इसमें जो कि संतति कोशिकाओं में जो गुणसूत्र की जो संख्या होती है मातृ कोशिकाओं की तुलना में आधी होती है। चलिए समसूत्री विभाजन के बारे में और डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं हम। समसूत्रण इसको बोला जाता है, मिटोसिस जो कि नाम है इसका। तो समसूत्री जो विभाजन है, समसूत्री विभाजन या समसूत्रण साधारण कोशिका विभाजन इसको बोला जाता है। इसकी संपूर्ण प्रक्रिया दो में दो चरणों में पूरी होती है। तो बहुत बार पूछा जा सकता है कि समसूत्री विभाजन की जो प्रक्रिया है कितने चरणों में पूरी होती है। दो चरणों में इसकी जो प्रक्रिया है वो पूरी होती है। प्रथम चरण में कोशिका के केंद्रक का विभाजन होता है। इस प्रकार की जो कि इस प्रक्रिया को केंद्रक विभाजन या कैरियोकाइनेसिस बोला जाता है। तो फर्स्ट चरण हो गया आपका कोशिका के केंद्रक का विभाजन, इस क्रिया को कैरियोकाइनेसिस बोला जाता है। विभाजन के द्वितीय चरण को कोशिका द्रव्य का विभाजन जो कि पढ़ चुके हैं, इस प्रक्रिया को कोशिका द्रव्य विभाजन कहते हैं। विभाजन के अंत में मातृ कोशिका पुत्र कोशिकाओं में बदल जाती है। तो जो समसूत्री विभाजन होता है इसके अंत में जो कि विभाजन के अंत में मातृ कोशिका जो होती है वो पुत्री कोशिका में बदल जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज में भी आपको जैसे दिखाई दे रहा है पेरेंट सेल है, उसके बाद में टू डॉटर सेल में आपका जो कि बदल गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेरेंट सेल, उसके बाद में आपका डी एन ए रिप्लिकेशन, उसके बाद में टू डॉटर सेल। तो यहाँ पर आप इमेज में भी साफ साफ क्लियरली देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि जो मातृ कोशिका उसे दो पुत्री कोशिकाओं में बदल जाता है बाद में विभाजन के अंत में। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। मनुष्य के शरीर की प्रत्येक कोशिकाओं में छब्बीस केंद्रक सूत्र होते हैं। तो मनुष्य के जो शरीर होता है उसकी जो प्रत्येक जो कोशिका होती है उसमें छियालीस केंद्रक सूत्र होते हैं, छियालीस। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है, मनुष्य के प्रत्येक जो कि कोशिका होती है मनुष्य के शरीर की प्रत्येक कोशिकाओं में छियालीस या छियालीस केंद्रक सूत्र होते हैं। कोशिका के प्रत्येक विभाजन के पूर्व उसके केंद्रक का विभाजन होता है। तो कोशिका का कोई भी विभाजन होता है उसके पहले उसका केंद्रक जो होता है न्यूक्लियस, उसका विभाजन होता है सर्वप्रथम। केंद्रक विभाजन रीति के अनुसार होने वाला होने वाली सुतत्य घटना है। तो ये बिल्कुल सुतत्य घटना है केंद्रक विभाजन रीति के अनुसार होने वाली, जिसे कई अवस्थाओं में विभाजित किया जा सकता है। ये अवस्था निम्नलिखित है और जो कि केंद्रक को कई जो कि अवस्थाओं में विभाजित किया जा सकता है। ये जो अवस्था है निम्नलिखित है। फर्स्ट है पूर्वावस्था, सेकेंड है आपका मध्यावस्था, थर्ड है आपका पश्चावस्था और लास्ट है आपका अंत्यावस्था। तो ये चार अवस्था में जो कि ये केंद्रक विभाजित होता है। मनुष्य, यहाँ पे आपको ये बिल्कुल याद रखना है, मनुष्य के शरीर के प्रत्येक कोशिकाओं में छियालीस केंद्र सूत्र जो कि पाए जाते हैं। अर्धसूत्री विभाजन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अर्धसत्रन जिसको बोला जाता है मायोसिस। कोशिकाओं का विधिवत अध्ययन कोशिका विज्ञान या साइटोलॉजी जैविकी विज्ञान कहलाता है, कोशिकी जैविकी कहलाता है। तो Biology जो को सेल Biology जिसको बोला जाता है, साइटोलॉजी जिसको बोला जाता है, कोशिका का विधिवत अध्ययन। ओके, तो यहाँ पे आप ये याद रख लीजिए। नेक्स्ट हम अर्धसूत्री विभाजन के बारे में और देख लेते हैं डिटेल में। अर्धसूत्री विभाजन फॉर्मर तथा मूरे ने इस प्रकार के विभाजन को मियोसिस का नाम दिया था, जिसका अर्थ होता है कम होना। तो ये जो नाम दिया था अर्धसूत्री विभाजन का, मियोसिस जो नाम दिया था फार्मर तथा मूरे ने दिया था, और जिसका जो अर्थ होता है वो कम होना है, इसीलिए इसे न्यूनकरणी विभाजन भी कहते हैं। तो अर्धसूत्री विभाजन को न्यूनकरणी विभाजन भी कहते हैं, न्यूनीकरण विभाजन भी कहते हैं। तो कहीं कहीं आपको न्यूनकरणी विभाजन भी देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे इसीलिए हम न्यूनकरणी विभाजन बोल रहे हैं। तो अर्धसूत्री जो विभाजन है इसको न्यूनीकरण विभाजन भी बोला जाता है, जिसका अर्थ होता है कम होना। मियोसिस का जो नाम दिया था वो फॉर्मर तथा मूरे ने दिया था। लैंगिक जनन करने वाले सभी द्विगुणित जीवों में शुक्राणु तथा अंडाणु बनाने के लिए नर तथा मादा जनन कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो जो जीव लैंगिक जनन करते हैं उनमें द्विगुणित जीवों में शुक्राणु तथा अंडाणु बनाने के लिए नर तथा मादा जनन कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा ही शुक्राणु तथा अंडाणु बनाए जाते हैं द्विगुणित जीव जो कि जीवो जीवाणुओं जीवों में। लैंगिक जनन के लिए जो कि बनाए जाते हैं, तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है जो अंडाणु शुक्राणु बनाया जाता है अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा ही बनाए जाते हैं लैंगिक जनन के लिए द्विगुण जो द्विगुण जीवों में बनाए जाते हैं नर मादा में। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है, एक भी पॉइंट इसका मिस नहीं करना है। यह क्रिया दो चरणों में होती है। अर्धसूत्री विभाजन की जो क्रिया दो चरणों में होती है। मिसोसिस जिसको बोला जाता है, मियोसिस भी बोला जाता है। मियो मिसोसिस तथा मियोसिस में संपन्न होती है। मियोसिस प के फलस्वरूप गुण सूत्रों की संख्या आधी रह जाती है। तो मियोसिस जो होता है, मियोसिस यानी अर्धसूत्री विभाजन जिसको बोला जाता है। तो अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप गुण सूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, परंतु गुण सूत्रों का विभाजन नहीं होता है। तो गुणसूत्र की जो संख्या है वो आधी हो जाती है, बट इनका जो डिवीज़न नहीं होता है, विभाजन इनका नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो अर्धसूत्री विभाजन है, इसके फलस्वरूप गुणसूत्रों की जो संख्या है आधी रह जाती है, बट इनमें क्या है विभाजन नहीं होता है, तो गुणसूत्रों का विभाजन इनमें नहीं होता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। एक विशेष प्रकार का कोशिका विभाजन है जो यूकैरियोट प्राणियों में लैंगिक जनन के लिए आवश्यक है। तो जो अर्धसूत्री विभाजन है एक प्रकार का विशेष जो कि यूकैरियोटिक प्राणियों में लैंगिक जनन के लिए आवश्यक है, एक विशेष प्रकार का कोशिका विभाजन होता है अर्धसूत्री विभाजन, जो कि यूकैरियोटिक के लिए लैंगिक जनन के लिए आवश्यक होता है। अर्धसूत्रण द्वारा युग्मक जो होते हैं, जेमेट्स जिसको बोला जाता है, और स्पोर्स कोशिकाएं पैदा होती है। तो अर्धसूत्रण द्वारा युग्मक कोशिकाएं पैदा होती है। सभी जंतुओं तथा भूमि पर उगने वाले पौधे सहित अधिकांश जीवधारियों में युग्मकों को अंड कोशिका तथा शुक्राणु कोशिका कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जंतुओं तथा भूमि पर उगने वाले जो पौधे हैं सहित अधिकांश जीवधारियों में युग्मकों को अंडक कोशिका तथा शुक्राणु कोशिका कहते हैं। तो युग्मक को अंड कोशिका तथा शुक्राणु कोशिका बोला जाता है अर्धसूत्र विभाजन में। जिन प्राणियों में द्विलैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया प्रचलित है और अधिकांश जंतुओं में यही प्रक्रिया पाई जाती जो कि क्रिया पाई जाती है, तो यह अर्धसूत्री विभाजन का ही कारण है। द्विखंडन के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। द्विखंडन तो यहाँ पे आपको देख ले देख लीजिए, यहाँ पे इमेज में भी आपको दिखाई दे रहा है। सेल फर्स्ट में डी एन ए रिप्लिकेशन, सेग्रेशन और उसके बाद में साइटोकाइनेसिस। तो यहाँ पे आपका रिजल्ट दिख चुका है, आपको इमेज में दिखाई भी दे रहा है। क्रोमोसोम क्रोमोसोम यहाँ पे देखिए आपको फर्स्ट एक है, उसके बाद में दो में डिवाइड हो गए, उसके बाद में दो अलग हो गए और दो पूरी तरह से अलग हो गए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे जो है द्विखंडन होता है इनका। जीव विज्ञान में किसी कोशिका का दो भागों में विभाजित होकर दो नई कोशिकाओं का निर्माण करना द्विखंडन बाइनरी फिशन कहलाता है। तो देखिए फर्स्ट में आपका एक है, उसके बाद में थोड़ा सा अलग हुआ, उसके बाद में थोड़ा सा और हुआ और फिर दोनों अलग दो अलग अलग पार्ट में डिवाइड हो गए। तो यहाँ पे देखिए यहीं पे ऐसा भी कहा जा रहा है, यहाँ पे आप पढ़ लीजिए, जीव विज्ञान में किसी कोशिका का दो भागों में विभाजित होकर दो नई कोशिकाओं का निर्माण करना द्विखंडन कहलाता है। तो पहले तो दो भागों में विभाजित हुई, उसके बाद में दो नई कोशिकाओं का निर्माण हुआ। तो यहाँ पे इमेज में भी आप समझ सकते हैं। तो इसको द्विखंडन बोला जाता है। तो द्विखंडन ये कहलाता है दो कोशि दो भागों में, जो कि किसी कोशिकाओं का दो भागों में विभाजित होकर दो नई कोशिकाओं का निर्माण करना द्विखंडन या बाइनरी फिशन कहलाता है। जीवाणु और अग्र जीवाणु को अकेंद्रिक कहते हैं, तो इनको प्रोकैरियोटिक कहते हैं। जीवाणु तथा अग्र जो जीवाणु है इनको प्रोकैरियोटिक कहते हैं। इसका जो इनका जो विखंडन होता है एक प्रकार का अलैंगिक प्रजनन तथा कोशिका विभाजन होता है। तो जो द्विखंडन जो होता है जीवाणु तथा अग्र जीवाणु का एक प्रकार का अलैंगिक प्रजनन तथा कोशिका विभाजन होता है।
इन जीवाणुओं में। इसके अलावा कुछ सुकेंद्रित जो प्राणी होते हैं, सुकेंद्रित प्राणी होते हैं के कोशिकांग भी द्विखंडित ही होते हैं। तो जो सुकेंद्रिक जो यूकैरियोटिक जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, यूकैरियोटिक जो प्राणी होते हैं, उनके जो उनमें जो जो होता है वो कोशिकांग भी विखंडित होते हैं, तो उनमें भी विखंडन की जो प्रक्रिया पाई जाती है। नेक्स्ट हम आगे देख लेते हैं, किसी भी जीव का प्रजनन निर्भर करता है। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट हम देख लेते हैं इससे रिलेटेड, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत I am P है। तो किसी भी जीव का जो प्रजनन निर्भर करता है वो कोशिका विभाजन पर जो कि निर्भर करता है। किसी भी जीव का प्रजनन प्रजनन जो कि कोशिका विभाजन के द्वारा ही जो कि कंप्लीट हो पाता है। समसूत्री विभाजन सहायक होता है। तो समसूत्री जो विभाजन है वृद्धि तथा ऊतकों की मरम्मत में सहायक होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं समसूत्री विभाजन के द्वारा घाव भी भरे जाते हैं। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं समसूत्री जो विभाजन है वृद्धि तथा ऊतकों की मरम्मत में सहायक होते हैं। समसूत्री विभाजन किसके प्रजनन में सहायक होते हैं? तो अकोशिकी जीवों के प्रजनन में सहायक होते हैं समसूत्री विभाजन। अकोशिकी जो जीव होते हैं उनके प्रजनन में सहायक होते हैं। समसूत्री विभाजन को मियोसिस नाम जो कि दिया था वो फार्मर मुरे ने दिया था। तो यहाँ पे देखिए हम जो पढ़ा है उसी के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, रिवाइज इनको कर रहे हैं ताकि आपको ये दिमाग पे बने रहे, आप भूल नहीं पाएंगे ना। यदि दो बार आप रिवाइज कर लेंगे, दो तीन बार तो आप, हमने वहीं पे बार बार बोल के वो करवा दिया था, एक बार यहाँ पे कर लेंगे तो आपके दिमाग से बिल्कुल नहीं उतरेगा ये क्वेश्चन। अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप संतति कोशिकाओं की संख्या जो कि रह जाती है तो वो आधी रह जाती है। अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप जो संतति कोशिकाओं को आपको बताया था हमने कि उसकी जो संख्या आधी रह जाती है और इसमें जो कि कोशिकाएं विभाजित नहीं होती है। तो यहाँ पे देखिए आधी जो कि रह जाती है वो। अर्धसूत्री कोशिका विभाजन की डिप्लोटीन अवस्था में गुणसूत्र विनिमय के कारण संतति संतति कोशिकाओं में माता तथा पिता दोनों ही लक्षण आ जाते हैं। तो अर्धसूत्री विभाजन के कारण जो कि डिप्लो डिप्टोलिन जो कि अवस्था होती है उसके कारण गुणसूत्र विनिमय के कारण संतति कोशिकाओं में माता तथा पिता दोनों के ही लक्षण आ जाते हैं। नेक्स्ट आगे का पॉइंट देख लेते हैं हम कुछ। तो काल्विसिन माइटोसिस माइटोटिक जो होती है विभाजन का विषय, तो का, काल्विसिन माइटोटिक विभाजन का विषय क्योंकि यहाँ इस विभाजन को रोक देता है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा भी जा सकता है ये। समसूत्री विभाजन की एनाफेज जो अवस्था होती है में गुणसूत्र विभाजन कर रही कोशिकाओं के दो विपरीत ध्रुवों की ओर चलते हैं। तो समसूत्री विभाजन की एनाफेज अवस्था में गुणसूत्र विभाजन कर रही कोशिकाओं के दो विपरीत ध्रुवों की ओर चलते हैं। मियोसिस द्वारा उत्पन्न संतति कोशिकाएं पैतृक कोशिकाओं के समान नहीं होती है क्योंकि यहाँ क्रॉसिंग ओवर होता है और गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है। तो मियोसिस में ये होता है अर्धसूत्री विभाजन में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मियोसिस जिसको बोला जाता है द्वारा संतति कोशिकाओं पैतृक कोशिकाओं के समान नहीं होती है क्योंकि यहाँ क्रॉसिंग ओवर होता है, गुणसूत्रों की संख्या इसमें आधी रह जाती है।
तो यहाँ पे हमने पूरा डिस्कस कर लिया है कोशिका विभाजन के बारे में, और कोशिका से रिलेटेड जो आपका पार्ट भी कंप्लीट हो चुका है, कोशिका विभाजन भी कंप्लीट हो चुका है, कोशिका संरचना भी हमने फर्स्ट वीडियो में ही कंप्लीट कर ली थी। तो यहाँ पे कोशिका से जो रिलेटेड पूरे क्वेश्चन थे, पूरे जो डाउट्स थे वो आपके बिल्कुल क्लियर हो गए। कोई भी डाउट्स यदि आपका रहा है तो कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए, और साथ में ये भी बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा है। जल्दी से बताइए कमेंट करके कि वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि हम अगर इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप इतना तो बता ही सकते हैं हमें कमेंट करके कि वीडियो आपको कैसा लगा है। जल्दी से लाइक कर दीजिए वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।